रिटन एग्जाम के बायोमेट्रिक और फोटो का फिजिकल टेस्ट में नहीं हुआ मिलान। दिल्ली पुलिस में ड्राइवरों की भर्ती में भी हॉल हुआ फर्जीवाड़ा। नई दिल्ली दिल्ली पुलिस की भर्ती में फर्जीवाड़ा रुकने का नाम नहीं ले रहा है। अब कांस्टेबल, ड्राइवर के रिटन और फिजिकल में अलग अलग कैंडिडेट्स के टेस्ट देने के मामले सामने आए हैं। इन दोनों मामलों में दो अलग अलग केस दर्ज कराए गए हैं। इनमें छल 419 और धोखाधड़ी 42 के अलावा समान आशय 34 की धारा भी लगाई गई है। इस रैकेट में कई आरोपियों के शामिल होने की आशंका है। दिल्ली पुलिस में 1411 ड्राइवरों की भर्ती के लिए अक्टूबर 2022 में स्याफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी के जरिए रिटन टेस्ट हुए थे। इसका परिणाम आने के बाद 14 अप्रैल से दिल्ली पुलिस एकेडमी वजीराबाद में फिजिकल एंड्योरेंस और measurement test PE and MT चल रहा है। ये 28 अप्रैल तक होना है। इसी दौरान दो कैंडिडेट्स के चेहरे, अंगूठा और उंगलियां बायोमेट्रिक से मैच नहीं हो सकी। रिटन एग्जाम में दी गई फोटो भी अलग थी। पुलिस सूत्रों ने बताया कि पहला मामला 18 अप्रैल को सामने आया। हरियाणा निवासी अमित बेनोवाल के रिटन एग्जाम के दौरान लिए गए अंगूठे और उंगलियों के निशान बायोमेट्रिक से लंबी है। फर्जीवाड़े की फहरिस्त 2020 में 5846 कांस्टेबल की भर्ती के लिए सड़सठ कैंडिडेट्स को फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया गया था। इनमें 14 फर्जीवाड़े सामने आए, जिनमें रिटन टेस्ट में कैंडिडेट दूसरा था। फाइनल रिजल्ट के बाद 490 कैंडिडेट्स के रिटन टेस्ट में फर्जीवाड़े की शिकायत खुद एसएससी की तरफ से की गई। जांच क्राइम ब्रांच कर रही है। नोएडा के सेटर में नवंबर 2020 को दिल्ली पुलिस के दो सिपाही समेत सॉल्वर गैंग के नौ आरोपी पकड़े गए थे। पूछताछ में पता चला कि गैंग रिटर्न पास करवाने के लिए 8 से 35 लाख रुपए तक वसूल रहा था। 207 में फर्ज लाइसेंस के जरिए भर्ती हुए डी करोड़ का भी खुलासा हुआ। क्राइम ब्रांच जांच के बाद 12 डॉक्टरों को नंबर 202 में बर्खास्त किया गया थे। किसी ने आठ सिपाहियों के मथुरा से लाइसेंस बनाने की शिकायत की थी। क्राइम ब्रांच की जांच में 31 का रिकॉर्ड वहां मथुरा से दलालों के जरिए ये फर्जी लाइसेंस बनवाए गए नहीं मिला। इनमें से 12 ड्राइवरों को बर्खास्त कर दिया गया। ग्रेटर देन नहीं मिल रहे थे, पर फोटो भी नहीं मिल रही थी। 19 अप्रैल को रोहतक का प्रवीण भी बायोमेडिकल टेस्ट के दौरान पकड़ा गया। फिजिकल टेस्ट ले सही योम की तरफ से सोनिया विहार थाने में दो अलग अलग मुकदमे दर्ज करा दिए गए। शुरुआती जांच में लग रहा है कि इन सौंदिश कैंडिडेट्स के बदले रिटन एग्जाम किसी दूसरे युवक ने दिया है। रिटन एग्जाम के सेंटरों के सीसीटीवी फुटेज खंगाले जाएंगे। इसके बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकेगा।